Hello everyone, welcome to our channel Udaan Sapno ki. आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ की मैथ्स की worksheet, worksheet नंबर 78, जो कि आपकी डेट 27 जनवरी की है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की वर्कशीट में हम चैप्टर 13 है आपका सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, उसका हम रिवीजन करेंगे। रिवीजन है जो कि आपकी वर्कशीट नंबर 41 में इसके बारे में अच्छे से समझाया हुआ है। Volume of cube and cuboid, सिर्फ हम क्यूब और क्यूबॉइड के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले बेटा आपको क्यूब पता होना चाहिए। आपने चौक का डब्बा देखा होगा अपने स्कूल में, है ना? तो वो जो होता है उसकी जो शेप होती है, ये देखिए मैं बना देती हूँ, इस शेप में जो होता है वो आपका होता है क्यूब। और क्यूबॉइड जो होता है, क्यूबॉइड आपने देखा होगा, आप ये मान के चलिए ऐसे जूते का जो आपका डब्बा होता है ना, उस शेप में होता है, ठीक है। तो वो आपका क्या हो जाएगा, क्यूबॉइड हो जाएगा। ये हो गया आपका क्यूबॉइड और ये हो गया आपका क्यूब। तो इसी से आप समझ लेंगे। सबसे पहले क्या क्वेश्चन पूछा है, total surface surfaces in cuboid. तो क्यूबॉइड मतलब मैं बोल रही हूँ वही शूज़ का डब्बा आप मान लीजिए, उसकी कितनी सरफेस होती हैं, उसकी होती हैं आपकी 6 surfaces. Total number of edges, edges का मतलब होता है वो किनारी, ठीक है। तो वो किनारी क्यूब में कितनी होती है, क्यूब में होती हैं आपकी 12। Total number of vertices, vertices हो गए ये कॉर्नर जहाँ पे एजेस आपकी मीट करती है, मैच करती हैं, तो वो पॉइंट हो गए हमारे 8। If A is the length of a edge of a cube, the volume of cube. तो भाई वॉल्यूम ऑफ क्यूब होता है हमारा जो साइड होती है, साइड का क्यूब। अब जब हमारी साइड हमारी ए है तो ये हमारा हो जाएगा ए की पावर 3, ये आपका हो गया। If L A be the length, B be the breadth and H be the height of a cuboid, then volume of cuboid, ये होता है L into B into H, L B H, ठीक है। ये हो गया आपका फर्स्ट क्वेश्चन। चलिए सेकंड देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, if each side of a cube is double then its volume becomes, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए कि क्यूब का जो वॉल्यूम होता है वो क्या होता है, वो हमारा क्या होता है, ए क्यूब। अगर ये साइड हमने डबल कर दी, यानी कि हमने साइड ले ली टू ए, तो इसका जो वॉल्यूम होगा वो कितना हो जाएगा। अब आप देखिए टू ए यानी कि two A into two A into two A, ये हो गया हमारा एट ए क्यूब। तो ये ए क्यूब है, ये एट ए क्यूब है, तो कितने टाइम्स हुआ, 8 टाइम्स ग्रेटर। तो ये आपका डी आंसर आ जाएगा। आप ऐसे लिख लीजिएगा, ठीक है। आप इसको लिख लीजिएगा ओरिजिनल, ओरिजिनल वॉल्यूम और ये आपका हो जाएगा न्यू वॉल्यूम, ठीक है। आप इसको ऐसे ही लिख लीजिएगा। चलिए थर्ड क्वेश्चन है, match box measure 4 into two into three, यानी कि ये आपकी लेंथ हो गई, ये ब्रेथ हो गई, ये आपकी हाइट हो गई। What will be the volume of packet containing 10 such box, ठीक है। हम एक, एक बॉक्स का निकाल लेते हैं, पहले एक बॉक्स का वॉल्यूम निकाल लेते हैं, L into B into H. तो एल हमारा क्या है, 4 इंटू टू इंटू थ्री, तो ये कितना आएगा, फोर टू जा एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर आ गया आपका सेंटीमीटर क्यूब। ये सिर्फ एक मैच बॉक्स का आया है, तो 10 मैच बॉक्स का, 10 मैच बॉक्स आप ऐसे लिखेंगे वॉल्यूम of ten match box is equal to, इसको हम टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा two forty centimetre cube. Clear है? चलिए थर्ड क्वेश्चन हो गया। फोर्थ क्वेश्चन क्या है हमारा? फोर्थ क्वेश्चन है the space occupy by a solid object, तो वो स्पेस हमारा कहलाता है वॉल्यूम। अगर कोई सॉलिड स्पेस है, सॉलिड ऑब्जेक्ट है, वो स्पेस ले रहा है तो उसको हम कहेंगे वॉल्यूम, ये आपका वॉल्यूम आ जाएगा। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, a cuboidal water tank in six metre long, ठीक है, लेंथ सिक्स मीटर दी हुई है, ब्रेथ आपकी पाँच मीटर है और हाइट आपकी यानी कि डेप्थ आपकी टू मीटर दी हुई है। How many litre of water can it hold, कितने लीटर, तो हम सबसे पहले वॉल्यूम निकालेंगे। वॉल्यूम हमारा क्या होता है, एल बी एच, यानी कि six into five into two, तो ये आपका आ जाएगा सिक्स फाइव जो थर्टी, थर्टी टू जो सिक्सटी, सिक्सटी मीटर क्यूब। अब आप एक चीज़ देखिए, वॉल्यूम हमने निकाला है मीटर क्यूब में, लेकिन भाई जो पानी है, जो लिक्विड हम फॉर्म करते हैं वो तो हम लीटर में काउंट करते हैं, लीटर में मेजर करते हैं, तो इसको लीटर में चेंज करना पड़ेगा। एक मीटर क्यूब कितने के बराबर है, थाउजेंड। यहाँ पे आप लिख लीजिएगा एक मीटर क्यूब जो है वो आपके थाउजेंड लीटर के बराबर है, ठीक है। तो सिक्सटी मीटर क्यूब कितना हो जाएगा, सिक्सटी इंटू थाउजेंड, ठीक है। तो जब आप इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड लीटर। तो ये हमारा ऑप्शन है सिक्सटी थाउजेंड सी, ठीक है। तो ये आपका फिफ्थ क्वेश्चन भी हो गया, बहुत ही ईजी था। चलिए सिक्स क्वेश्चन देख लेते हैं। सिक्स में है एक cubical cuboidal cuboidal vessel is ten metre long, L दे रखा है, ब्रेथ दे रखी है, एच निकालनी है, ठीक है, और आपको वॉल्यूम भी दे रखा है। तो बस बहुत ईजी है। एल बी एच कितना दिया हुआ है हमें, सिक्सटीन थाउजेंड, लेकिन ये लीटर में दिया हुआ है और हमें वॉल्यूम चाहिए तो मीटर में चाहिए। अभी हमें क्या पता था एक मीटर जो है थाउजेंड लीटर के बराबर होता है, तो हम इसको क्या करेंगे, थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, ये कैंसिल आउट हो जाएगा सिक्सटीन। तो एल बी एच हमारा कितना आ गया, सिक्सटीन। एल हमें पता है टेन, एट इंटू एच हमें पता नहीं है सिक्सटीन, यहाँ से एच निकाल सकते हैं हम ईजिली। तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन अपॉन में टेन इंटू एट। इसको जब आप क्रॉस मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट टू आएगा, ठीक है। मैंने आंसर्स लिखे हुए हैं इसके, मैं दिखा दूंगी। और सेवेंथ क्वेश्चन क्या है आपका, a metallic sheet is of a rectangular shape of dimension, ठीक है, एक मेटेलिक शीट है, ये हो गई आपकी शीट हो गई 48 सेंटीमीटर एंड 38, यानी कि 48 हो गया पूरा और ये 36 हो गया। From each of one of its corner a square 8 centimetre cut कर दिया है, ठीक है, यानी कि ये 8 हो गया, ये भी 8 हो गया। An open box is made from the measuring sheet, find the volume of box, ठीक है, क्यूबॉइड है तो ये एल बी एच हो जाएगा, ठीक है, एल बी एच। अब आप देखिए इसके लिए हमें ये लेंथ निकालनी पड़ेगी। जब ये पूरा थर्टी सिक्स था, ये पूरा थर्टी सिक्स है और इसमें से ये एट निकल गया, इधर भी एट निकल गया, तो एट इधर और एट इधर, सिक्सटीन हम कम कर देंगे तो ये आपका ट्वेंटी हो जाएगा। सेम ऐसे ही एट यहाँ से कम करेंगे, एट यहाँ से कम करेंगे, तो फोर्टी एट में से सिक्सटीन माइनस करेंगे तो I think ये आएगा सिक्सटीन अगर हम माइनस करते हैं तो टू थर्टी टू आ जाएगा। ठीक है, तो लेंथ कितनी हो गई थर्टी टू, ब्रेथ कितनी हो गई ट्वेंटी। ठीक है, तो इसे फिर हम फॉर्मूले में पुट कर देंगे, आंसर हमारा निकल जाएगा। एट्थ क्वेश्चन क्या है, if the volume of a room, room दे रखा है and the area of floor दे रखा है, find the height of the room. तो ये भी बहुत ईजी है। देखिए वॉल्यूम ऑफ रूम जो है आपका वो क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ रूम है आपका सेवन नाइन्टी टू, तो हम इसको लिख सकते हैं ऐसे, वॉल्यूम ऑफ रूम है आपका सेवन नाइन्टी टू, यानी कि एल बी और एच आपका हो गया सेवन नाइन टू। और फ्लोर का एरिया क्या होता है एल इंटू बी, वो हमें दिया हुआ है वन थर्टी टू। तो हम क्या करेंगे, ये फर्स्ट इक्वेशन ये सेकंड, इस एल इंटू बी की वैल्यू हम इसमें रख देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा one thirty two into H is equal to seven ninety two. H यहाँ से निकल जाएगा सेवन नाइन टू अपॉन में थर्टीन, वन थर्टी टू। जब आप इसको काटेंगे, डिवाइड वगैरह करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा सिक्स मीटर। ठीक है, तो ये आपका सिक्स मीटर हो जाएगा। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन क्या है, if the volume of a cubical box is, ठीक है, तो क्यूबिकल बॉक्स का वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम क्या होता है एक ही एक ही क्यूब, तो हमें कितना दिया हुआ है, एक ही क्यूब कितना दिया हुआ है फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। आपको साइड निकालना है, तो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व के जब आप फ्रैक्शन करेंगे, इसको करेंगे, तो ये आपका जो है ये एट का क्यूब होता है, तो ए का क्यूब, क्यूब से क्यूब कैंसिल, तो ए कितना आ गया एट, तो आपके एजेस कितने, एज कितनी आ गई एट मीटर। ठीक है, ये तो बहुत ही क्लियर था नाइन्थ तो। चलिए टेन क्या है, if the volume of a cuboidal box is forty eight centimetre what will be the possible dimensions. ठीक है, फोर्टी एट है, आपको इसमें एल बी और एच तीनों निकालना है, तो आप कैसे भी निकाल सकते हैं, बस मल्टीप्लाई करके क्या आना चाहिए फोर्टी एट आना चाहिए। तो फोर्टी एट आप करेंगे इसको, तो आप अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं। मैं six into four into two भी कर सकती हूँ, छः चौक चौबीस और चौबीस दूनी अड़तालीस। ठीक है, तो ये एल हो गया, बी हो गया, एच हो गया, वो आपकी मर्जी, आप इसको कैसे भी लिख सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना, लेंथ आपकी सबसे बड़ी होनी चाहिए, ब्रेथ थोड़ी कम और हाइट सबसे कम। चलिए इनके आंसर्स देख लेते हैं एक बार और। ये देखिए ये आपके आंसर्स हैं। आ, मैंने फोर्थ तक तो समझा दिया था, फिफ्थ भी समझा दिया था, पर मैंने यहाँ लिख दिया है फिर भी कुछ क्वेश्चंस तो मैंने वहीं समझा दिए थे। ये देखिए मैंने फिफ्थ का यहाँ लिख दिया है, आपका आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट टू मीटर। ऐसे सेवन का देखिए, सेवन में लेंथ हो गई, ब्रेथ हो गई, आपकी हाइट हो गई, एल बी एच फॉर्मूला, ये आपका आंसर आ जाएगा। बहुत ईजी है। एट क्वेश्चन भी देखिए, रूम का हमें दिया हुआ था सेवन नाइन्टी टू और फ्लोर का दिया हुआ वन थर्टी टू। इसकी जगह हम ये एल बी की जगह हम ये रख देते हैं, तो एल बी एच यानी कि one thirty two into H seven ninety two. Seven ninety two को आप वन थर्टी टू से जब आप डिवाइड करेंगे तो आपका सिक्स मीटर आंसर आ जाएगा। नाइन्थ में भी देखिए फाइव हंड्रेड ट्वेल्व के आप फैक्टर कर लीजिए, ये आपको याद भी होना चाहिए कि एट का क्यूब जो होता है वो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व होता है, तो क्यूब से क्यूब कैंसिल, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी एट मीटर।
ठीक है, टेन क्वेश्चन देखिए, टेन में मैंने यहाँ पे eight into three into two लिया है, आप यहाँ six into four into two भी ले सकते थे। ऐसा कंपलसरी नहीं है कि यही लेना है, बस आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा जो लेंथ है वो सबसे बड़ी लेनी होगी, क्योंकि क्यूबॉइड आपको पता है इस शेप में होता है। ठीक है, तो फिर आप उसमें लेंथ सबसे बड़ी होती है, फिर ब्रेथ, फिर हाइट। यहाँ आपकी वर्कशीट के क्वेश्चंस फिनिश होते हैं। I hope आपको अच्छे से समझ में आया हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.